bitcoin के प्राइस में 90,000 के अराउंड से एक अच्छी रिकवरी हमें देखने को मिली थी 50 डे मूविंग एवरेज के अराउंड तक। बट लास्ट वन वीक से bitcoin के प्राइस में गिरावट चल रही है। bitcoin को फॉलो करते हुए ऑल्ट कॉइन में भी करेक्शन देखने को मिल रही है। बट सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर था bitcoin के लिए वीकली कैंडल का 50 डे मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोज करना, बट ऐसा हो नहीं पाया है, जिसका नेगेटिव इम्पैक्ट हमें मार्केट पर देखने को मिल रहा है। मार्केट में आगे क्या मूव देखने को मिल सकता है, जिसके लिए हम bitcoin के चार्ट को एनालाइज करेंगे और crypto से रिलेटेड लेटेस्ट न्यूज़ के बारे में आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। Welcome to our channel Crypto Minders. अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। bitcoin के प्रीवियस ऑल टाइम हाई ने एक अच्छा सपोर्ट bitcoin को प्रोवाइड करवाया है, जिसके बाद हमें bitcoin के प्राइस में अच्छी रिकवरी देखने को मिली है। bitcoin में रिकवरी के साथ ही ऑल्ट कॉइन के प्राइस में भी अच्छा खासा राइज देखने को मिला। इथीरियम के प्राइस में 50% तक का जंप आया। मैटिक में तो हमें 200% तक का जंप देखने को मिला था अपने लो से। इथीरियम क्लासिक में भी 50% के राउंड तक का जंप आया है। इस वजह से सभी को लग रहा था कि bitcoin ने अपना बॉटम बना लिया है, बट एक और इम्पोर्टेंट फैक्टर को क्लियर करना bitcoin के लिए सबसे इम्पोर्टेंट था, वो था bitcoin का वीकली कैंडल का 50 डे मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोज करना, जिसमें bitcoin फेल रहा है। आप देख सकते हैं स्क्रीन पर bitcoin के प्राइस ने 50 डे मूविंग एवरेज को क्रॉस तो किया है, बट आपको ये बात ध्यान रखनी चाहिए कि किसी भी लेवल को क्रॉस करना इतना इंपॉर्टेंट नहीं होता है जितना उसके ऊपर क्लोज करना इंपॉर्टेंट होता है। और bitcoin 50 डे मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोज नहीं कर पाया है और जैसे ही कैंडल कंप्लीट हुई, इन्वेस्टर्स में इसका नेगेटिव इम्पैक्ट आप देख सकते हो। अगर हम टाइम फ्रेम को कम करते हैं तो आप क्लियरली देख सकते हो bitcoin के प्राइस में सडन गिरावट को, जिसके पीछे का रीज़न मैंने आपको अभी बताया है। अगर bitcoin अपनी वीकली कैंडल को 50 डे मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोज करने में सक्सेसफुल रहता, तब हम एक्सपेक्ट कर सकते थे कि bitcoin ने अपना बॉटम बना लिया है। अभी bitcoin का प्राइस अपने सपोर्ट के अराउंड ट्रेड कर रहा है और यहाँ से हमें शॉर्ट टर्म रिकवरी भी देखने को मिल सकती है, क्योंकि लास्ट नाइट से bitcoin में 5 से 6% तक की गिरावट आई है। अगर आपने bitcoin की इस अप ट्रेंड रैली में पार्टिसिपेट नहीं किया था तो अब आपके पास फिर से मार्केट में एंटर करने की अपॉर्चुनिटी आने वाली है। जब bitcoin का प्राइस 20 से 2500 की रेंज में आता है, तब आप इसमें बाइंग पोजीशन बना सकते हो। इसके साथ ही आप 12,000 डॉलर के अराउंड इथीरियम में भी पोजीशन बना सकते हो। मैटिक के चार्ट को देखें तो आप 0.65 डॉलर के अराउंड बाइंग स्टार्ट कर सकते हो। ये था दोस्तों bitcoin के चार्ट एनालिसिस। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए।
अब बात करते हैं crypto से रिलेटेड कुछ लेटेस्ट न्यूज़ की। फर्स्ट न्यूज़ है दोस्तों, MicroStrategy sell rumour और फड crypto क्वांट सीईओ। मार्केट में न्यूज़ चल रही है दोस्तों कि माइक्रो स्ट्रेटजी जो कंपनी है उसने bitcoin सेल किए हैं, बट crypto क्वांट के जो सीईओ है उनका कहना है कि ये बस रूमर ही है, इसमें कोई रियलिटी नहीं है। और उनकी इस बात से और भी एनालिस्ट एग्री करते हैं कि ये बस एक रूमर है। आपको नहीं पता तो बता दूं, माइक्रो स्ट्रेटजी के पास थाउजेंड्स ऑफ bitcoin अवेलेबल है, जिस वजह से इस तरह के रूमर का मार्केट पर नेगेटिव इम्पैक्ट देखने को मिलता है। सेकंड न्यूज़ है दोस्तों, Tesla dump BTC for cash and anonymous whale moves 242 K bitcoin. Tesla ने 75% के अराउंड अपने bitcoin सेल कर दिए हैं, जिसके पीछे एलन मस्क ने रीज़न दिया है कि चाइना में लॉकडाउन की वजह से उन्होंने ऐसा किया है, क्योंकि उनके लिए इम्पोर्टेंट है ज़्यादा से ज़्यादा कैश रिजर्व बिल्ड करना। और इसके साथ ही 2,42,000 bitcoin को एक एड्रेस से दूसरे एड्रेस पर मूव किया गया है, जिसकी टोटल वर्थ है 5.4 बिलियन डॉलर के अराउंड। और ये स्पेकुलेट भी किया गया है कि ये माइक्रो स्ट्रेटजी का वॉलेट है, जिसको अब कई बिग एनालिसिस रूमर बता रहे हैं और इस न्यूज़ को डिनाई कर रहे हैं। नेक्स्ट एंड लास्ट न्यूज़ है दोस्तों, 236 K bitcoin sold by large institute since Terra implosion in May. जैसा कि हम सभी जानते हैं, टेरा के फेलियर के बाद मार्केट के सेंटीमेंट बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो चुके थे और इसके बाद 2,36,000 bitcoin लार्ज इंस्टीट्यूशन ने सेल किए हैं। ये टेरा का ही इम्पैक्ट है दोस्तों, जो अभी तक हम bitcoin के प्राइस पर देख रहे हैं। ये था दोस्तों आज का हमारा वीडियो। आई होप आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा, इसलिए वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए एंड लास्ट हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू, जय हिंद।